दोस्तों, Nrega में अगर कोई भी श्रमिक कार्य करता है तो अब Nrega के एप्लीकेशन Mms App के माध्यम से उसकी ऑनलाइन हाजिरी लगाई जाती है। उसी के साथ Nrega कार्य समाप्ति होने पर Nrega एप्लीकेशन से आपकी कितनी हाजिरी लगाई गई है, आप उसका Muster Roll किस तरह से निकाल सकते हैं, इस वीडियो में मैंने इसका कंप्लीट प्रोसेस बताया है, तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं।
दोस्तों, Nrega में कार्य समाप्त होने के बाद आपकी Mms App से टोटल हाजिरी कितनी लगी उसको चेक करने के लिए अब आपको अपने मोबाइल फ़ोन या लैपटॉप में कोई भी गूगल ब्राउज़र को ओपन करना है। सर्च के ऑप्शन पर टाइप करेंगे Nrega, उसके बाद पहली वेबसाइट मिलेगी nrega dot N I C dot in, इस पर आप क्लिक करेंगे। अब आप Nrega की ऑफिशियल वेबसाइट पर पहुंच जाएंगे। आपके सामने कुछ इस तरह का डैशबोर्ड दिखाई दे रहा होगा। यहाँ पे आपको कॉर्नर में थ्री लाइंस का ऑप्शन मिलेगा, आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद काफ़ी सारे मेन्यूज ओपन हो जाते हैं। अब आपको यहाँ पे की फीचर्स का एक मेन्यू मिलेगा, इस मेन्यू पर क्लिक करेंगे तो फिर से काफ़ी सारे मेन्यू ओपन हो जाएंगे। यहाँ पे आपको रिपोर्ट्स का ऑप्शन मिलेगा या मेन्यू मिलेगा, इस पर आप क्लिक करेंगे, ऑप्शन यहाँ पे ओपन होंगे। यहाँ पे आपको स्टेट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने एक नया पेज ओपन होगा। यहाँ पे आपके सामने सभी राज्यों के नाम दिखाई देंगे। यहाँ पे आपको अपने राज्य के नाम पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद फिर से एक नया पेज ओपन होगा। अब आपको आपके राज्य में जितने भी जिले हैं उनके नाम दिखाई दे रहे होंगे। यहाँ पे आपको अपने जिले के नाम पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके जिले में जितने भी ब्लॉक हैं उनके नाम आ जाएंगे। आपको अपने ब्लॉक पर क्लिक करना है। ब्लॉक पर क्लिक करते ही फिर से एक नया पेज ओपन होगा। उसके बाद आपके ब्लॉक में जितने भी ग्राम पंचायत हैं उनके नाम आ जाएंगे। यहाँ से आप अपनी ग्राम पंचायत के नाम पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आप ग्राम पंचायत रिपोर्ट्स पर आ जाएंगे। आपके सामने कुछ इस तरह का डैशबोर्ड दिखाई दे रहा होगा। अब आपको यहाँ पे करना क्या है, उसका Muster Roll चेक करने के लिए आप
में आर वन में job card job card employment register पर यानी फोर नंबर पर क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने आपकी ग्राम पंचायत की लिस्ट ओपन हो जाएगी। यहाँ पे अब आपको फिर से ऊपर थ्री डॉट पर क्लिक करना है, फाइंड इन पेज पर क्लिक करना है। यहाँ से अपना
जॉब कार्ड नंबर टाइप करना है। उसके बाद आपका जॉब कार्ड शो कर दिया जाएगा। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हो, जैसे यहाँ पे 27/5 को काम स्टार्टिंग हुआ और 9/6/2024 को इसकी समाप्ति हो गई। यहाँ पे 14 दिन की डिमांड दिखा रहा है, बट यहाँ पे कंफर्म करना है कि हमारी कितनी एब्सेंट रही है, कितनी उसमें प्रेजेंट रही है। तो यहाँ पे आपको इसी काम पर क्लिक करिए क्लिक किए रहना है। उसके बाद कॉपी लिंक टेस्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको कोई एक नोट पर इसको पेस्ट कर लेना है। उसके बाद जो आईडी इसकी जो रहती है आप इसको कॉपी करेंगे। उसके बाद फिर से उसी पेज पर जाएंगे और यहाँ पे इसी नाम पर और इसी कोड पर क्लिक कर देंगे। आपको डायरेक्ट Muster Roll वाले पेज पर रिडायरेक्ट कर देगा। अब आपको करना क्या है, यहाँ पे फील्ड Muster Roll को सिलेक्ट रहने देना है और यहाँ पे सर्च की फॉर वर्क आईडी पर यहाँ पे आपको उस वर्क कोड को पेस्ट करना है और कार्य के ऑप्शन पर क्लिक करना है यहाँ पे सर्च वाले पे। उसके बाद यहाँ पे सिलेक्ट का ऑप्शन आ रहा है, आप इस पर क्लिक करेंगे। जैसे कि यहाँ पे नाम भी अब दिखा दिया है आपका कोड के साथ, आप इस पर क्लिक करेंगे। साइड में एमएसआर संख्या या Muster Roll नंबर कह सकते हैं आप, इस पर सिलेक्ट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सारे Muster Roll में अपना नाम चेक कर सकते हैं किसमें आपका नाम गया है। तो यहाँ पे फर्स्ट वाले को ओपन कर लेते हैं। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हो ये Muster Roll निकल कर आ गया है और यहाँ पे टोटल अटेंडेंस जो है वो चौदह ही रखी गई हैं। उसके बाद इसको फिर भी यहाँ पे देख सकते हो दो सौ सैंतीस के रेट से यहाँ पे आपको तैंतीस सौ अठारह रुपये बना है। उसके बाद आपकी अकाउंट डिटेल्स भी शो। सो दोस्तों इस तरह से आप अपने मोबाइल फ़ोन से एनएमएस एप्लीकेशन से जो अटेंडेंस लगाई हैं उनकी कंप्लीट रिपोर्ट देख सकते हैं कि टोटल आपकी हाजिरी कितनी लगी थी।
सो दोस्तों उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। वीडियो पसंद है तो उसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल पर पहली बार चैनल को सब्सक्राइब कर लें।